Hello everyone, I welcome you all once again to this channel Prabhavi competition. Hub में सबका स्वागत करता हूँ। एंड गाइस, जो हमने क्राउन की जो bihar gk स्टार्ट की है, bihar gk, इसमें थोड़ा सा डिले हो गया, सॉरी फॉर दैट। जैनिज़्म तक हमने कवर कर लिया था। एक प्लेलिस्ट है crown bihar gk करके, उसको ज़रूर देखिए। इससे पहले कि अगर वीडियोस देखना चाहते हैं एक सीरीज़ में देखिए। इस पार्टिकुलर वीडियो में we will be covering buddhism. Buddhism specifically will topic talking about Bihar, उससे रिलेटेड जो भी buddhism से रिलेटेड, चूँकि buddhism बिहार में ही पनपा हुआ है तो इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। और चैनल पर नए तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोस का ऐसे ही नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए, तो ये सीरीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी bpsc एग्जामिनेशन के लिए, bpsc, बीएसएससी या फिर जो भी बिहार के एग्ज़ाम्स होते हैं उनके लिए this is going to be boon for them, for those who are preparing for these examinations. Buddhism का जो पीरियड रहा है 563 से लेकर 483 तक रहा, रहा है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड गौतम बुद्धा का दूसरा नाम सिद्धार्थ भी है, ठीक है। And he was the founder of Buddhism and he was born in 563 BC, ठीक है। This date is extremely important, ये तो आपको याद होना ही होना चाहिए। इनका नाम भी, दूसरा वाला जो नाम है सिद्धार्थ, ये भी आपको पता होना चाहिए। जगह, जगह कहाँ पैदा हुए, तो Lumbini presently this is in Nepal, Nepal में है, ठीक है। लुम्बिनी जो है, रुमिनदेई भी बोलते हैं, रुमिनदेई का अभिलेख है यहाँ पे अशोक का। अशोक ने विजिट किया था इनके बर्थ प्लेस को और वहाँ पे एक शिलालेख भी, अभिलेख भी वहाँ पे लिखवाया था। रुमिनदेई का जो पिलर अभिलेख है वो अशोका का है। तो ये नेपाल में जगह है। और ये कौन से क्लैन से बिलोंग करते थे, तो ये शाक्य क्षत्रिय क्लैन से of Kapilvastu, that is of Piprahwa Basti district of UP से बिलोंग करते थे, ठीक है। यहाँ से ये बिलोंग करते थे, ठीक है। And his father was Suddhodhan. This is extremely important. These all names are extremely important. Mother Maya, who was princess of the neighboring clan of Koliyas. Koliyas, uh, जो कि इनका देहांत हो गया था इनकी मदर का, just after 7 days after giving the birth to Siddhartha इनका देहांत हो गया था। तो इनकी जो स्टेप मदर थी प्रजापति गौतमी, इन्होंने ही इनको पाला पोसा। एंड सिद्धार्था और Buddha was married to at the age of 16 years to Yashodhara. Yashodhara से शादी हो गई इनकी और एक बच्चा भी था इनका जिसका नाम था राहुल, एक लड़का था जिनका नाम था राहुल। तो ये हो गया थोड़ा सा इनका बैकग्राउंड गौतम बुद्धा का।
So Gautama wanted to leave the world in search of truth, ठीक है, संसार जिसको बोलते हैं, ट्रूथ की खोज में ही ये सब कुछ हुआ है, ठीक है। और एक्चुअली टर्न इनके लाइफ में तब आया, टर्न कब आया, जब ये एक बार निकले, एक बार ये अपने महल से निकले तो इन्होंने ना रास्ते में एक ओल्ड मैन को देखा, एक डिजीज्ड मैन को देखा और एक डेड मैन को देखा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ना शौक हो गया कि मतलब लाइफ में ऐसा होता है, मतलब कि कोई तो बूढ़ा है, कोई बीमार है, कोई मरा मर भी गया है, तो लाइफ की सच्चाई क्या है। इस चक्कर में ये इन्होंने इनको थोड़ा सा सदमा लगा और ये he received severe shock and knew no peace of mind. Okay, the sight of an ascetic, ठीक है, ये तीनों के बाद एक साइट ऑफ एसेटिक भी देखा, मतलब टोटल चार चीज़ें देखी। सबसे पहले तो इन्होंने देखा, क्या देखा, एक ओल्ड मैन, फिर एक डिकीज डिजीज जो कि मतलब बीमार मैन है, और एक डेड मैन और एक एसेटिक को देखा, ठीक है। The sight of an ascetic however helped him to make his mind to leave the world in search of peace and enlightenment, ठीक है। इसके बाद ही लेफ्ट हिज वाइफ और चिल्ड्रन, ठीक है, दोनों को छोड़ दिया in the place and left the city unnoticed, unnoticed accompanied by his horse Kanthaka. तो ये भी पूछता है कि कौन सा उनके घोड़े का नाम क्या था, तो इसका नाम था कंठक, ठीक है। एंड चैरिटियर जो था उसका नाम था चंदका। तो ये नाम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। This event is particularly known as महा अभि महाअभिनिष्क्रमण, ठीक है, और ग्रेट रिनाउंसियस रिनाउंसिएशन, ठीक है। ये भी पूछता है कि जब घर छोड़े थे तो उसे क्या बोलते हैं, तो महाअभिनिष्क्रमण बोलते हैं या फिर ग्रेट रिनाउंसिएशन भी बोलते हैं इंग्लिश में। After leaving home Siddhartha lived a homeless ascetic for six continuous years, छः साल तक लगातार ऐसे ही जिए। Seeking instructions under the two teachers, वो दो टीचर का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। पहले हैं अलारा कलामा वैशाली में, इनके पास इन्होंने इंस्ट्रक्शन लिया। सेकेंड टीचर थे इनके राम पुत्ता उद्दक, जो कि राजगृहा के थे। तो ये दोनों नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद होना चाहिए। <clears throat> देखिए इनसे मिलने के बाद भी इनको कुछ ज्ञान की प्राप्ति हुई नहीं। So unable to find the peace from any of these instructors, he restore, resorted to, to a life of austerity and extreme self mortification. तो इसके बाद पेनांस में, मोर्टिफिकेशन में चले गए, सर्च में, ट्रूथ में, ट्रूथ के सर्च में ये फिर मोर्टी सेल्फ मोर्टिफिकेशन में चले गए। However soon he realize that mere self mortification could not lead to salvation. बोले कि खाली अपने आप को तंग करके बॉडी को दिक्कत में डाल के साल्वेशन तो नहीं हो सकता है। So he gave up the path of self mortification and began to take limited quantity of food. पहले तो बिल्कुल खाना पीना नहीं खा रहे थे, तो देखा कि ऐसे तो मृत्यु ही हो जाएगी। <laughs> तो बुद्धा को झटका लगा कि भैया मर जाने से अच्छा है कुछ खाना खा लो लिमिटेड क्वांटिटी में।
ठीक है, तो लिमिटेड क्वांटिटी में he started taking food and he went to Niranjana river, जो कि, अ, फल्गु रिवर को ज्वाइन करती है गया में। एक्चुअली फल्गु नदी को ही निरंजना नदी कहते हैं, ये भी पूछा जाता है। एंड वहाँ पे ही attained supreme spiritual illumination on the full moon day, जिसे बोलते हैं ना बुद्ध पूर्णिमा और Vaisakh Purnima, under a peepal tree, peepal tree now called Bodhi tree, इसको बोधि ट्री बोला जाता है और ओरिजिनली ये बोधि ट्री अभी भी वहाँ पे है, near the village of Uruvela, that is modern day Bodh Gaya, modern day Bodh Gaya. Okay, and from now onwards जब इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, he was called, he was called what, he was called Buddha the enlightened one, और Tathagata, one who attain the truth, और शाक्य मुनि इनको कहा जाने लगा। तथागत, शाक्य मुनि और बुद्धा भी, इनको तीनों चीज़ इनका नाम हो गया कि भैया चलो ठीक है, ज्ञान की प्राप्ति हो गई है। So Buddha has attained enlightenment, uh, that is nirvana, at the age of 35 only and spent forty, forty years, 40 years in teaching and preaching. ठीक है, तो 35 साल के एज पे इन्होंने इनलाइटन पा लिया, इंटर-, मतलब ज्ञानी हो गए, बुद्धा हो गए, निर्वाण पा लिया। उसके बाद काम किया है भैया, तो टीचिंग किया इन्होंने, प्रीच किया, अपना जो फिलोसफी इन्होंने डेवलप किया। So he began his first sermon at Gaya, not at Gaya, sorry, not at Gaya, where he attained enlightenment, enlightenment, but Sarnath. Sarnath में, जिसे हम ऋषि पतना भी कहते हैं, near Varanasi, at Deer Park, where he preached 5 associates. ये सब इंपॉर्टेंट है, कितने एसोसिएट को टीच किए, टीच किया, ये सब पूछता है। So basically he preached 5 associates who left him on his giving up of severe austerity. This sermon was called Dharmachakra Parivartan. This is again important. एक तो हमने देखा था कि घर छोड़े थे तो महाअभिनिष्क्रमण बोला गया उसको, फिर इन्होंने फर्स्ट सरमन दिया तो धर्मचक्र परिवर्तन, ठीक है, और turning of the wheel of law. So he gave maximum sermons at the Shravasti, the capital of Kosal. तो ये भी एक फैक्ट है, बट ऐसा नहीं पूछता है जनरली, बस पूछता है कि पहला सरमन कहाँ दिया था, तो सारनाथ में दिया था। The Buddha died at the age of 80 in 483 BC under the sal tree at Kushinagar in UP. कभी जाओगे तो इनके जहाँ डेथ हुआ था वो जगह भी है वहाँ पे, आ, स्तूपा भी है। So this event is known as Mahaparinirvan. इस इवेंट को क्या बोला गया? महापरिनिर्वाण बोला गया। And his death is said to have caused by a meal of pork, that is sukar, sukarmadva, which was given to him by his disciple Chunda, Chunda, a blacksmith at Pavapuri. तो ये पोर्क खिला दिया इसने, ठीक है, गलती से, इसके कारण इनके देहांत हो गई। So the Buddha appointed no successor to him. बोला कि मैं अब ऐसा नहीं है कि मैं मर रहा हूँ तो मैं सक्सेसर अपॉइंट करूँगा।
So he appointed no successor to him and told Anand that the Dham, Dham and Vinay preached by him would take his place when he would be no more. Ananda इनके डिसाइपल थे, इन्होंने को, इनको बोला इन्होंने कि देखिए धम्मा जो है और विनय पिटक, विनय पिटक और धम्म जो है ये दोनों जो है हम मेरा जगह लेंगी और इसी के बेसिस पे बुद्ध धर्म आगे जाएगा। So Sudharma, sorry Subhadra a wanderer became an arhat and was last disciple of Buddha. So Buddha's last words were that that decay is inherent. ठीक है, डिके जो है इनहेरेंट है, वो होके ही रहेगा in all component things and they should work out their salvation with diligence. So the relics of Buddha's, relics मतलब कि जो उनके अस्थि पंजर या फिर उनके सामान related, they were divided into eight shares and each was enshrined in a stupa. आठ शेयर में बांट दिया गया और इसको हर जगह पे जहाँ भी स्तूपा बनाया जाता है कोई सामान रख दिया गया। इनका फिर बॉडीली रिमेन जो होता है, आखिरी जो भस्म वगैरह वो सब रख के वहाँ पे स्तूपा बना दिया गया। Now we will see main features of Buddhism. So fundamental findings of Buddha are known as four noble truth, that is Arya Satya. Arya Satyani बोलते हैं इसको। The first noble truth deals with the misery और दुख। बोला संसार में दुख है, ठीक है, संसार में दुख है पहला। दूसरा बोला दुखों का कारण है, दूसरा बोला दुखों का कारण है। तीसरा बोला कि ठीक है दुखों का निरोध भी है, दुखों का निरोध भी है और उस दुख को निरोध करने के लिए जो है वो अष्टांग मार्ग है, ये इन्होंने बोला था। ठीक है, तो basically first truth is misery, दुख है संसार में। Second noble truth is speaks of causes of misery, ठीक है, जिसे हम समुदया कहते हैं। Third noble truth that deals with the cessation of misery, बोला दुखों से निवारण भी है, निरोध भी है। And last noble truth deals with the road और the path leading to cessation of misery, जिसे अष्टांग मार्ग भी बोलते हैं। So Buddha assert that this marg is eight fold मार्ग और अष्टांगिका मार्ग, और it and it consist of right view. पहला ये राइट व्यू, आपका व्यू जो है सम्यक दृष्टि होनी चाहिए आपकी, राइट रिजॉल्व होना चाहिए, सम्यक संकल्प मतलब हिंदी में, राइट स्पीच आपको बोलना है, सम्यक वाक, राइट कंडक्ट होना चाहिए आपका, सम्यक कर्मनता, राइट लिवलीहुड होना चाहिए यानी कि सम्यक आजीविका होना चाहिए आपका, राइट एफर्ट्स आपको डालना है, सम्यक व्यायाम करना है मतलब राइट माइंडफुलनेस होना चाहिए, सम्यक स्मृति मतलब देखिए फिट माइंड में अगर अनफिट दिमाग बैठ गया तो दिक्कत है। नेक्स्ट लास्ट है राइट कंसंट्रेशन और सम्यक समाधि, सम्यक समाधि, ठीक है। तो ये टोटल एट फोल्ड पाथ इन्होंने अष्टांगिक, अष्टांग, अष्टांगिक मार्ग बताया कि भैया आपको अगर दुखों से निवारण पाना है तो ये करना पड़ेगा। सो देयर आर दास, दस शिला और टेन कमा-, commandments of Buddha, that is speech, speak the truth, हमेशा सच बोलो, do not commit theft, observe brahmacharya, ठीक, ठीक है, do not covet anything, always practice ahimsa, never make use of flowers, perfumes and scent. आज के डेट में लगे ना मार लो सेंट और ऐड आता है कैसे, दो चार लड़कियां गिर जाती हैं इधर, <laughs> पता नहीं मूर्छित हो जाती है क्या हो जाता है। Do not indulge in singing and dancing, avoid associating with women and do not take food at forbidden time and do not sleep on soft and comfortable beds. आज के दिन में गद्दा डनलप का। हम्म, all the monks were, all the monks were required to follow all 10 rules strictly. ठीक है, मतलब जो इनके मॉन्क्स थे इनको ये रूल्स फॉलो करने थे बहुत ही strictly. And Buddha, Dhamma and Sangha, these are the three gems और three ratnas of the buddhism. क्या क्या है? बुद्धा, धम्मा और संघा, जो ये है तीन त्रिरत्न है buddhism के, ये पूछता है सवाल, ठीक है, तो ये आपको अच्छे से याद होना चाहिए। The disciple used to live in a monastic organizations called Sangha, and at the close of the Vasa, that is retreat during the rainy season, the monks met, met together to confess their offenses committed during their stay in rainy season. ठीक है, जैसे रेनी सीजन ख़त्म होता था ना, तो उसके बाद ये लोग एक जगह आते थे और अपने ऑफेंस को कमिट करते थे कि भैया मैंने ये गलती की है। This ceremony was called उपोस, uh, Uposatha. And Gautam Buddha was not in favor in admitting women as nuns, but he did so, uh, reluctantly, मतलब अनिच्छा से ही, at the request of his chief disciple Ananda. पहले तो नहीं चाहते थे, बाद में आनंदा ने रिक्वेस्ट किया तो ऐसे ही बेमन से ही बोल दिया ठीक है रख लो। अब देखेंगे हम बुद्धिस्ट काउंसिल्स, ठीक है, संगति जो हुई है और उससे related important facts. First Buddhist council जो हुआ था वो 483 बीसी में हुआ था। प्लेस इसका था सप्तर्णी केव, जो कि राजगृहा में पड़ता है। और इसके प्रेसिडेंट, ये सब पूछता है कौन थे प्रेसिडेंट, कौन था रूलर, तो प्रेसिडेंट था महाकश्यप। और किसके शासनकाल में हुआ तो अजातशत्रु, जो कि बिंबिसार का पुत्र था, उसी के शासनकाल में हुआ था। उसी के शासनकाल में गौतम बुद्ध का देहांत भी हुआ था।
सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल जो है ये 383 बीसी यानी कि 100 इयर्स आफ्टर द फर्स्ट, ये हुआ वैशाली में, ठीक है। और इसके जो प्रेसिडेंट था वो था सभाकर्मी और उस समय शासक था कालाशोक। नेक्स्ट है, अ, थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल जो कि 250 बीसी में हुआ और इस ये हुआ, अच्छा सॉरी, पहला जो था राजगृह, दूसरा वैशाली और तीसरा जो है पाटलिपुत्र, ठीक है, तीसरा पाटलिपुत्र। और इसका जो प्रेसिडेंट था वो मोगलीपुत्र तीसरा था और अशोक के शासनकाल में ये हुआ था थर्ड वाला। फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था, अ, फर्स्ट सेंचुरी एडी में, ये हुआ था कुंडलवन यानी कि कश्मीर में, वसुमित्र इसका प्रेसिडेंट था और कनिष्क के शासनकाल में ये हुआ था। अब हम देखेंगे outcomes of the Buddhist councils. तो फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल का आउटकम क्या क्या था? So basically it was convened, it was convened, पहली तो बात ये है कि it was convened to compile Dhamma. Dhamma is a religious doctrine and Vinaya, the, uh, Vinaya that is, uh, monastic codes of Buddha. तो एक आपने सुना होगा ना, बुद्ध पिटक, अभिधम्म पिटक और विनय पिटक, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक और विनय पिटक। तो ये पिटकास जो हैं, त्रिपिटक जो हैं, तो ये क्या करते हैं बेसिकली, ये विनय पिटक उसमें से मोनास्टिक कोड से रिलेटेड है। सो पहले बुद्धिस्ट काउंसिल में यही हुआ, कंपाइल किया गया धम्मा को और विनय को भी कंपाइल किया गया मोनास्टिक कोड कि भैया जो मंक्स रहेंगे वो मोनास्ट-, मोनास्ट्री में उनके क्या-क्या रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा, उसके लिए कोड बनाया गया। And also the compilation of three Pitakas, नहीं थ्री नहीं, टू पिटक और बाद में एक पिटक को और कंबाइन किया, कंपाइल किया गया था। इनिशियली दो पिटक को कंपाइल किया गया था, that is Vinaya Pitaka, that is the monastic code, इसको उपाली ने किया था। सुत्त पिटक को कंपाइल किया था आनंद ने, आनंद ने। सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल का आउटकम क्या रहा? So permanent, uh, permanent, uh, schism of Buddhist church into Sthaviras and Mahaviras में, स्थाविर और महावीरा में ये बट गया, ठीक है। परमानेंट सीज्म जो है बुद्धिस्ट का स्थाविर और महावीर में, महा, महासंघिका के स्थाविरा और महासंघिका में बट, बट गया। फिर आता है थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल, इसमें क्या हुआ, अभिधम्म पिटक, जो त्रिपिटक का आखिरी पिटक है अभिधम्म पिटक, वो कंपाइल हुआ मोगलीपुत्र तीसा के द्वारा, जो कि इस काउंसिल का प्रेसिडेंट भी था। फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल में क्या हुआ, द buddhism वाज डिवाइड हो गया, ठीक है, buddhism दो भागों में बट गया, दैट इज पहला महायान ग्रेटर व्हीकल और दूसरा हीनयान लोअर व्हीकल, ठीक है। तो महायान और हीनयान में बट गया। महायान वालों की खासियत क्या थी, ये मूर्ति पूजा करने लग गए, गौतम बुद्धा की मूर्ति बना के पूजा करने लग गए। हीनयान में क्या था, गौतम बुद्धा का सिंबॉलिक पूजा होता था, गौतम बुद्धा की मूर्ति वूर्ति कभी नहीं बनाई जाती थी। नेक्स्ट है कंट्रीब्यूशन ऑफ buddhism, देखते हैं क्या क्या कंट्रीब्यूशन हुआ buddhism की वजह से। तो बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर्स मिले हमें काफ़ी ज़्यादा पाली कैनोनिकल टेक्स्ट में, and the Buddhist scriptures in Pali are commonly referred to as Tripitaka, that is three fold basket, and they are Vinaya Pitaka, Sutta Pitaka and Abhidhamma Pitaka. तो सबसे पहले विनय पिटक की चर्चा करें। So it deals with the rules and regulation, as I told you कि मोनास्टिक रूल और रेगुलेशन से था, दैट इज पति मोखा, और दिस इज फॉर मॉन्क्स और भिक्षुस एंड नन्स, जो भिक्षुनी रहती थी उनके लिए जो रूल्स था, मोनास्टिक रूल वो था विनय पिटक में। This is an account of life and teaching of Buddha is also given, ठीक है। सुत्त पिटक में क्या था, it consist of discourage sorry discourse as delivered by Buddha himself on various occasions. तो बुद्धा के टीचिंग्स को सुत्त पिटक में रखा गया था, ठीक है। बुद्धा के मैक्सिमम टीचिंग्स को सुत्त पिटक में रखा गया था। And the Dhammapada, Dhammapada the law path containing the summary of Buddha's universal teaching is regarded as one of the great religions, religious text to the world. Okay, next is uh, Abhidhamma Pitaka. So Abhidhamma Pitaka uh, contains the philosophy of Buddha's teaching. Philosophy जो है, जैसे कि मेटामॉर्फिक जो फिलोसफी है, ठीक है, बुद्धा की टीचिंग्स तो हो गई सुत्त पिटक में, लेकिन बुद्धा की फिलोसफी, उनकी सोच क्या थी, वो बुद्धा की टीचिंग की अभिधम्म पिटक में रखा गया है। And Dhamma Sangani provides a good insight of Buddhist philosophy and ethics. And Kathavatthu, that is Bina Vinaya Pada ascribed to Moggaliputta throws invaluable light on the evolution of Buddhist philosophy. और इसे अभिधम्म पिटक को मोगलीपुत्र तीसा ने ही कंपाइल किया था। And now we will see some other sects उसी काल में। आजीवी आजीविकिज्म जो है, आजीविका संप्रदाय जो है, so it was founded by Maha Makkhali Makkhali Gosala, ठीक है, घोसाला के द्वारा, मक्खाली घोसाला के द्वारा ये फाउंड किया गया था। And it believed in the principle of niyati which is the only determining factor in universe. नियति पे बेसिस था ये आजीविका संप्रदाय। और आपने सुना होगा कि अशोका ने आजीविक आजीवक संप्रदायों के लिए गया के पास बराबर हिल में, इनके लिए बराबर वाले हिल में यहाँ पे गुफाएं बनवाई थी, ठीक है, आजीवक संप्रदाय के लिए यहाँ पे बिहारास बनाए थे। नेक्स्ट आता है Uh, Amoralism, that is Purana. Purana Kashyap believed in the doctrine of uh, uh, Akri, Akriyavad or non-action, and he maintained uh, that a man did not incur sin through actions which were popularly known bad. फिर आता है मेटलिज्म। मेटलिज्म इज, इसमें Ajit Kes, Kesakambalin was a senior contemporary of Buddha. His doctrine also known as Uchchedavad. He held that the body consists of four elements, that is it dis- dissolved after the death, that is materialism. बोला ना बॉडी हमारी छित जल पावक गगन समीरा, छित जल पावक गगन समीरा, तो ये हालांकि पांच हो गया इसमें, लेकिन छित जल पावक गगन, धरती, आसमान, पानी और हवा, ये सब मेटलिस्टिक, मेटलिज्म से ही हम लोग बने हैं और हमारी जो बॉडी है, बॉडीली रिमेन मरने के बाद इसी में मिल जाती है। नेक्स्ट है इटर्नलिज्म। इटर्नलिज्म पकुधा। सो पकुधा, अ, Pakudha Kaccayana's doctrine is known as Saswatvad. According to him there are seven elements Saswatvad में, which are not only immutable but they do not in any way contribute to the pleasure or pain. The body is dissolved into these seven elements which are eternal. फिर आता है एग्नो, agnosticism. Sanjay Belathiputta's doctrine is known as Vikespada, Vikespavada और that which diverts the mind from right track. तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इसमें इंपॉर्टेंट क्या है? इसमें इंपॉर्टेंट है आजीवक। आजीवक संप्रदाय बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी ये सब इतना पूछता नहीं है, तो इतना ज़रूरी नहीं है आपके लिए, याद रखना। अब कुछ ये जो हमने पढ़ा इसका एग्जामिनेशन फैक्ट्स देख लेते हैं। तो जैन वाला भी इसी में है, तो जैन वाला भी एग्जामिनेशन फैक्ट देख लो, फिर क्वेश्चंस भी देख लेंगे। तो हमारा ये पर्टिकुलर टॉपिक जो है growth and development of Jainism and buddhism bihar में, वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए पहला फैक्ट देखते हैं। The twenty third Jain Tirthankara was Parshvanath, obviously थे ही ये, and he was son of king Ashvasena, Banaras के रहने वाले थे। इस किंग के ये पुत्र थे कौन? पार्श्वनाथ, और तेईसवें तीर्थंकर थे। Mahavira was twenty fourth Jain Tirthankara. Okay, Mahavira's father was Siddhartha and mother was Trishala. The first Jain council was held in Pataliputra under the presidency of Sthulabhadra, and the second Jain council was held in Vallabhi under the presidency of Devardhi <coughs> Devardhi uh, uh, Samars Samarsmana. Gautam Buddha, the founder of buddhism, was born in Lumbini, now in Nepal. Already हमने कवर किया था, उसी को फैक्ट को यहाँ डाल दिया है। Gautama's father was Suddhodana and his mother was Maya, जिनका देहांत हो गया था। उसके बाद प्रजापति गौतमी ने इनको पाला पोसा था, इनकी स्टेप मदर ने। And Gautama attained enlightenment that is nirvana in Bodh Gaya. Bodh Gaya में इनको मिला था under peepal tree near river Niranjana, जो कि फल्गु नदी को कहा जाता है। और ये एज था उस समय इनका पैंतीस साल। The Buddha died at the age of eighty in four hundred eighty three B C under the under a sal tree at Kushinagar which is in UP. And Gorakhpur से लगभग साठ सत्तर किलोमीटर है, साठ किलोमीटर के आसपास है। <clears throat> साठ नहीं होगा, लगभग चालीस के आसपास होगा। The first Buddhist council was held at Rajgriha, the second at Vaishali and the third at Pataliputra. All these three were situated in modern Bihar, and the fourth Buddhist council was held outside Bihar in Kundalvan in Kashmir. The sermons of Buddha from the very beginning were known as, क्या बोलते हैं इसको, नोन एज असुता, एज सुत्ता बोलते हैं, ठीक है। जो सुत्त जो बोलते हैं ना, सुत्त, इनके सरमन को बोलते हैं। और सुत्त पिटक तो जानते भी होंगे आप, सुत्त पिटक में इनकी जितने भी इन्होंने ज्ञान दिया है, नॉलेज दिया है, इनके प्रीचिंग वगैरह को कंपाइल किया गया। अब now we will see the questions related to it. So who among the following was a contemporary of Gautam Buddha? तो इसका आंसर होगा Mahavira. Which of the following is not a part of early Jain literature? Answer is Therigatha. Therigatha. The concept of Anuvrata, Anuvrata, the concept of Anuvrata was advocated by Jainism. Jainism, ठीक है। Who among the following who is given the credit of carrying Jainism to South India? तो ये थे भद्रबाहु, जो कि चले गए थे अपने कुछ यार दोस्तों के साथ साउथ में। स्थूलभद्र रह गए थे बिहार में ही। With which religion is Kaivalya associated? This is associated with Jainism. Relics of Buddha are preserved in stupas. Stupas मतलब जो रिमेन्स है बुद्धा के वो स्तूपा में दबे हुए हैं। The meaning of Buddha is enlightened one, enlightened one, ठीक है। बुद्धा का मतलब होता है enlightened one. At which place did Gautama meet five Brahmanas after achieving his enlightenment? तो ये सारनाथ में मिले थे और इन्हीं को प्रीच किया था इन्होंने। Gautama gained enlightenment on the bank of river Niranjana और फल्गु नदी, जो प्रेजेंटली फल्गु नदी है, निरंजना नदी को ही बोलते हैं। The famous Buddha disciple Sariputta was born in, he was born in Nalanda, very important, Nalanda में जन्म हुआ था सरीपुत्ता का।
The famous Mahabodhi temple was built at Bodh Gaya where where Gautam Buddha achieved enlightenment. Gautam Buddha achieved enlightenment. The birth place of twelfth Jain Tirthankara was Champa. Answer होगा Champa. Who was president of first Jain council? तो इसका आंसर होगा फर्स्ट के तो थे स्थूलभद्र, जैन काउंसिल की बात हो रही है। The first Jain council was held during the reign of Chandragupta Maurya. The first Jain council was held at कहाँ पे? पाटलिपुत्रा में, पाटलिपुत्रा में हुआ था। Mahavira died at which place? He died at Pavapuri. Pavapuri में इनका देहांत हो गया था। Mahavira mother Trishala was a princess of Licchavi. Answer होगा Licchavi. Mahavira father Siddhartha was related to, he was related to Vajji republic. Kundagram, Kundagram the birth place of Mahavira is situated in Vaishali. Answer Vaishali. The first Buddhist council was held at Rajgriha. The first Buddhist council was held during the reign of Ajatashatru. Who was the president of first Buddhist council? तो इसके प्रेसिडेंट थे कौन? Mahakashyap. Mahakashyap is the right answer. The second Buddhist council was held at, it was held at Vaishali. The second Buddhist council was held during the reign of Kalashoka. Kalashoka, ठीक है। And who was the president of second Buddhist council? तो इसका था सबा कमीर, सबा कमीर। The third Buddhist council was held at Pataliputra. किसके uh, शासनकाल में? तो अशोक के शासनकाल में। कौन था इसका प्रेसिडेंट? तो प्रेसिडेंट था मोगलीपुत्र तीसा, ठीक है। ये थर्ड की बात हो गई। कहता है who was the founder of Ajivika sect? तो इसका था Makkhali, Makkhali Gosala. The doctrine of Saraswatwad was given by, this was given by, answer होगा पकुधा कचायना, ठीक है। सो दैट्स ऑल गाइस, इतना ही था इसमें। अगले वीडियो में हम लोग मौर्य एम्पायर देखेंगे, जो कि बिहार के करंट अफेयर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, करंट अफेयर की बात कर रहा हूँ, बिहार के जीके के लिए बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये। हालांकि जो नेशनल हिस्ट्री पढ़ा हुआ है उसके लिए मौर्य एम्पायर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बिकॉज वही चीज़ें यहाँ पे लिखी गई हैं, थोड़ा सा स्पेसिफिक दिया गया है इसमें, बिकॉज इसके आर्ट वगैरह जो है, आर्ट कल्चर वगैरह काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिहार के लिए, तो देख लेंगे इसको अगले वीडियो में। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।